सार्या नू मेरे वल्लों साथ शिरे का प्यारे बच्चों जिवे के उसी जान दे हो NSDC वल्लों चलाए गए सब्चक्ट NSQF दे दीन वाख वाख स्कूला विच वाख वाख ट्रेट्स काम कर रही हैं इसे तरह ही मैं तहानू आज Health Care Trade दे, Plus One Class दे, Unit Second दे टॉपिक PCA, Daily Care Plan अते Basic Components for Patient Treatment की मरीज दी कमफट वासे एहम पाक की हुन दिहन एस आप जानन तो पहला मैं तहानू ए दसांगी की GDA हुन्दा की है GDA जाँ PCA बेटे हुन्दा है GDA for General Duty Assistant and PCA Patient Care Assistant ए ओ व्यक्ती हुन्दा है जो की Health Care Providers दी जो डॉक्टर नर्सी सुन्दी हान उनना दी मदद करदा है कादे विच मरीज दी देख पाल करने विच उसनों आसी GDA कहन दी हान Next आसी पढ़ांगे Function and Role of PCA और GDA in Hospital मतलब हॉस्पिटल विच एक GDA जा PCA दे की एहम जोगदान हुन दी हान की ओ की अपनी जोगदान बहुन दा है सब तो पहला है Assist in Treatment की जो वी पेशन्ट हो ऑस्पिटल विच आ जान्दा है उस दी देख पाल करने विच ओ डॉक्टर नर्सीस दी हल्प करदा है जीवी की पेशन्ट दी वाइटल साइंस चेक करदा है ते उधी ट्रीटमेंट करने विच डॉक्टर दी हल्प करदा है सेकेंड है एल्प सिन प्रवेंशन बिमारिया नों रोकन वीच वी जीडी डॉक्टर नर्सीस दी हल्प करदा है थर्ड आप प्रवाइट सर्विसिस रिगार्डिंग रिहाबिलिटेशन रिट रिहाबिलिटेशन हुन्दा है मोडवसेबा मोडवसेबा मतलब जोकी से मरीजदा मालोग जा एक्सिडेंट हो गया है जां फिर कोई बिमारी आ गई है तो उस मरीजदों से दुबारा उस दी पहला वाली कंडिशन वेच लागे जाना ताकि उग दुबारा मोड कामकार दे योग बन सके उदे वेचवी जीडिये हल्प करदा है डॉक्टर ते नर्सीस दी लास्ट वन इस अमर्जेंसी सर्विसिस अमर्जेंसी सर्विसिस हुन कि बेड़े तुसी इस पिच्चर वेच वेच सकते हो एक जर्नल डूटी सिस्टंट की का रहा है पेशन्ट दे वाइटल साइंस टेक का रहा है अते डॉक्टर दी हल्प का रहा है ट्रीटमेंट विच सर्विसिस प्रवाइड का रहा है नेक्स ऐसी पढ़ांगे डेली केर प्लैन परें डेली केर प्लैन की हुन्दा है जदो कोई म्रीज आ जानदा है ते असी प्लैन कर दिया किवे उस मृइज दी आसी केर करनी है ओधे वीच पड़े श्टैप वाइस हुन्दा है फाइव स्टैप सभूने हम सब दो वहला स्टैप है इस असेस्मेंट विच की पैए असी ते औस दाटा एकठा करना होंदा है ओं सब्जेक्टीव ही हो सखगता है तो अपजेक्टीव ही हो सक्षगिडेटीव ज पर चाणकरी और mean के पुष्टरों सगरीब्गर संवेal सिंटक्रा मेरे में वो सारा सानु यह दे बारे जानकरी प्राप्ट दिन दा है अब्चेक्टिव टाटा ओंदा है जो असी खुद इकठी कार दी है उस तो जेवें के इसे उसे उसे वाइटल साइंस लेनी है जित्तों सानु यह पता चाल जाना है कि इसमरीजनु ए प्रॉब्लम है यह सारा पेशन दे है किया उपता करना है थर्ड स्टैप है प्लाइनिंग जदो सानु मरीज दी प्रॉब्लम दा पता चाल लगया थे एसे फिर प्लाइन करांगे कि असी मरीजनों किस तरह ठीक करना है की केर देनी है नूँ फूर्थ स्टैप है इंप्लीमेंटेशन देड़ी चाहलांगी चीमे की मान नोय इकमिरीज भॉस्पिटल वेचर आया जुद होस्पिटल वेचर आया असी सब तो परणीं की किता असी उचना पुछे की प्रॉबलम है यह साड़ा की हो गया थर्ड स्टैप आगे प्लाणिंग फिर असी की सोचए असी प्लाण केता की असी की करांगे की असी येस म्रीज नू कोल्ड स्बंचिंग दवा गेते पैरासिता मौल्दी टेबलेट दवांगे प्लाइनिंग की हुँन दी है पेटे जो भी ठंडे पाणी दिया असी पट्टिया मरीज दे सिर्थे राख दे हां जदो मरीज बुखार वेच उन दा है उसनों असी प्लाइनिंग की हुएगा जदो मरीज नू अप्लाइनिंग करता मरीज दे लगू करता लास्ट स्टेप जो की वेरी इंपॉर्टन स्टेप है वेलुएशन ओदे विच strategically करना हुन दे है जदो निए माननों असे मरीज नू ठंडे पानी दे पट्टियां भी देत नरख दियां गोली भी देती अवेलुएशन वे जी Gib hers करांगे की कि खिर करेंसमरीजने साड़ा-इच और सीघ दवाई दधा कोई फरक्या प्याओ है कि नहीं जे कर मोलांकन नहीं करांगे तो सीन के मैं पता चलएगए जो सीग्रोगääर सड़ी सक्सेस्वूल है या नहीं उदा कोई असर होया है या नहीं ठीका इसे लिए मुलांकर्ण जेड़ा आखरी स्टैप है साथा बहुत ही इंपोर्टन है असी हो जुरूर करांगे डेली केर प्लान दे विच जी मैं कि तुसी आफ देखून सब्तों पहला असी पंजाबी वेच वेख दे हैं मुलांकर्ण स लागू घौन संव स्मस्वाइब स्टेटह के, सिट्था निकल की बैस निकले अगाई इस आनना बहुत ही जुरूरी है कि इस दा सिट्था आखरकार सिट्था की निकला है next है basic components for patient comfort जिदो कोई patient hospital वेच आ जान दा है यहांड है सदिर्संपोनिटी बंदी है कि ऑइक patient नो hospital सै कि अराम दाएक महौल दवावे उदे वास्ते की चाहिए है उदे बारे से पढ़ांगे सब तो पहले है proper ventilation कि एक comreeze, जो कमरा है खुला हवादार होना चाहिदा है उसदे वेच प्रॉपर मात्रा वेच एर vem'tillation होंई चाहिदी है cross ventilation होनी चाहिदी है उसनों को टन महसूस नहीं होनी देनी चाहिदी सैकेंड है required humidity जो की हवादी नमी होनी हूदी है वो प्रॉपर मात्रा वेच होनी चाहिदी है Peaceful atmosphere Peaceful atmosphere दा मतलब ले है कि जदो म्रीज सार डिकुल नथा है पीशन्त ते जवें कि दुशी जान दे हुए हो जवें पहले ही विचारा बहुत ही irritate होंदा है ते बहुत ही upset होंदा है अपनी बिमारी दी वज़ा करके पर जदो म्रीज हो उस्पिटर वेच आ गया असी उसनों comfortable करवोना है असी उसना environment peaceful रखना है जे कर म्रीज दे आले दवाले हो शोर श्राबा होएगा ते म्रीज बहुत ही irritate हो जाएगा नेक्स्ट है availability of proper light म्रीज दे रूम वेच लाइट दी प्रॉपर availability होनी जाएदी है जे कर लाइट नहीं होएगी तक कुछ पेशन्ट एदा ने होंदे हाने जिवें कि ओ डर दे हन ओ डरेगा ते उस दी जड़ी physical condition होर वर्स हो जाएगी होर बिमार हो जाएगा इसलए लाइट दी प्रॉपर जो है availability होनी जाएदी है नेक्स्ट है hygienic रूम पेशन्ट दा रूम हमेशा ही hygienic होना जाएदा है उस विच किसे में प्रकार्दी कोई वी dust नहीं होनी जाएदी प्रॉपर डस्ट पिन होने चाहिए हैं डस्टिंग प्रॉपर होनी चाहिए हारे कार्टिकल दी कोई वी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए म्रीजनों हाईजनी तौरते नेक्स्ट है comfortable bed this is the most important point for that देखो जेकर पेशन दा बैड़ी comfortable नहीं होएगा ते ओ दिन ते रात ओं comfortable ही नहीं रहेगा क्योंकि बैट बहुत ही important है इसलिए बैट जो है पेशन नों comfortably प्रवाइड करना चाहिए है ओधे according to the problem होना चाहिए है ते बैड उन्हों बेलो बैक्राइस टू वी चाहिए है ओवले आर्टिकल मिरीजनों महिया करोने चाहिए हां नेक्स्ट आपको पढ़ाँगे picker's 8 principles picker's ओनला ने अपनी 8 principle बनाए यहां related to comfortable of patient कि patient no more comfortable क्योंगी यसी बना सकती हां ओधे बारी उन्होंगे अपनी 8 principle बनाए हन ओधे पढ़ाँगे 8 principles की हन बेटे कि पेशंट फोर पेशंट प्रेफरेंसिस पूरा नहीं प्रेफरेंसिस पूर। नेक्स्ट है coardination and integration of care coordination and integration वेटे कि पेशंट वेच्ट ते तो हम टे वेच शेयर रूरा होना चाहिता है वतलब सबस्क्त 65 जो वी है उन्हों इन्फर्मेशन देनी है शेयर करोगे लिए को श्युली नाद जड़ा है हूर चंगी तरह कर59 वांगे थे선 नेक्स्टा इनफर्मेशन एड एड़ एड़ुकेशन हार एक म्रीज जो भी हो स्पिटल विच ओंदा है उससा पूरा हाक हुंदा है कि उसनों पूरी जानकारी देए कि तरह डी ट्रेटमेंट ऐस तरह चाला रहा है ते तरह डी जो कंडिशन है पहले नाडों एनी प्रोग्र प्राइस कर चुके हो नेक्स्ट आप फीजीकल कंफर्ट फीजीकल कंफर्ट विच ओंदा है जी मेंकि मरीज नों कोई पेन वगारा ना होवे पेन दी मैंगेज़मेंट होवे उससाबेड वगारा सभी होवे इन्वाइर्मेंट शांत होवे लाइट दी विलिबिल्टी होवे वेंटीलेशन होवे जोतान में जिवें पहलना दस्या सीगा नेक्स टाइक इमोशनल स्पोर्ट इमोशनल स्पोर्ट है कि बेटे जो भी पेशंट हो आस्पेडल चाहूंदा है वह बहुत ही ज्यादा डर्या होया हुंदा है इंजाइटी मतलब दुखी हुंदा ट्रीटमंट चल रहा है तो उसी हुँ ठेक हो जागोगे कोई टैंचन लेंदी जुरूरत नहीं है नेक्स्ट इनवोल्मेंट और फैमिली और फ्रेंट्स इसाड़ा फर्चपन्दा है कि पेशंट नों और कमफेटेबल करा लिए असी उस ते फैमिली ते फ्रेंट से इनव ट्रांजिसन की है कि असी म्रीज नों जो असी अदा कंटिन्यू स्टीटमेंट का रहे हैं ओधी अंडस्टेंडेबल एंड डिटेल इंफर्मेशन अजी पेशंट नों ते उदे रैलेटिव्स नों देए ओदे बारे ताकि ओ और इंश्योर होजे आपनी कंडिशन दे पार नेक्स्ट लास्ट है गा असेस्टू गेर असेस्टू गेर की है कि अवेलेबिल्टी ओफ ट्रांस्पोर्टेशन गुड होनी चाहिए लोकेशन ओफ होस्पिटल वद्य होनी चाहिए और रैफ्रेल सर्विस्टिस अलसो शुड भी गुड जेकर यह सारा कुश्वद्या ते वद्या तरीके नल आपना चुद्ना में टाइम अपनी बमारी दे दुरान हो उस्पिटल एच स्पैंड करना है वद्या करेगा ते बच्चों मैं आस कर दिया है कि जो में तानू टॉपिक समझाए हां तानू बहुत ही वद्या तरीके नह समझ जाया होएगा खोप सो क कि तो इसे बहुत ही इस तों फाइदा जुक्या होएगा अब मैं तानू सारे नों इहीं गुजारिश कर दी हां कि तो इसनी यह चो वी मैं टॉपिक तानू समझाए है इसनू त्यानल पड़ो तांगी ताड़े लाइफ विच काम आसके तैंक्यू जो